पहले हमने करा income method of measuring national income. Second है EXPENDITURE METHOD। ध्यान से देखना, EXPENDITURE METHOD में क्या करेंगे। इनकम मेथड में क्या किया था, sum of factor incomes. EXPENDITURE METHOD कहता है कि इकोनॉमी में सबके खर्चे, हर एक सेक्टर के, सेक्टर क्या होते हैं चार, हाउस होल्ड, फर्म्स, गवर्नमेंट और rest of the world, external sector. हर एक सेक्टर के खर्चे ऐड कर दो। One person expenditure is another person income. एक का खर्चा दूसरे की इनकम। कोई सामान बेच रहा है तो कोई खरीद भी रहा है, कोई खरीदने पे खर्चा कर रहा है तो किसी की सेल्स जनरेट हो रही है। कह रहा है फैक्टर इनकम टोटल करो या खर्चे टोटल करो, किसी भी तरीके से आप National Income पे पहुँच सकते हो। ध्यान क्या देना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, जब हम इनकम मेथड में सारे कंपोनेंट्स ऐड करते थे तो नेट रिजल्ट आता था domestic income, NDP at FC. EXPENDITURE METHOD में जब हम सबके खर्चे ऐड करेंगे तो जो नेट रिजल्ट आता है वो होता है जीडीपी एट एमपी। तो EXPENDITURE METHOD के कंपोनेंट्स ऐड करके हम क्या निकालेंगे, जीडीपी एट एमपी। फिर जो क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट हो कि डोमेस्टिक इनकम निकालनी है तो एनडीपी एट एफसी कैसे निकालेंगे, वो हम कन्वर्जन ऑलरेडी कर चुके हैं। National income NNP at FC कैसे निकालेंगे, वो हम कन्वर्जन कर चुके हैं। तो पहले हम सीखेंगे कि EXPENDITURE METHOD के कंपोनेंट्स क्या है। ये पता होना चाहिए कि सारे कंपोनेंट्स ऐड कर भी लिए तो क्या रिजल्ट आएगा, जीडीपी एट एमपी। ध्यान से देखेंगे कंपोनेंट्स क्या हैं EXPENDITURE METHOD के, ध्यान से देखें। पहला component private final consumption expenditure, private final consumption expenditure, PFCE, private final consumption expenditure. National income calculate करते वक्त सिर्फ final goods and services consider करते हैं, तो final expenditure by the private sector, private, private includes households and firms, इनका टोटल खर्चा, इसके कोई कंपोनेंट्स नहीं होते, ये directly as it is given होगा। पहला कंपोनेंट हो गया प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन EXPENDITURE, उसमें हाउस होल्ड का भी कंजम्पशन EXPENDITURE आ गया और फर्म्स का भी आ गया।
खर्चे दो टाइप के होते हैं, एक कंजम्पशन EXPENDITURE और एक इन्वेस्टमेंट EXPENDITURE। तो अभी हमने कौन सा ले लिया? Consumption EXPENDITURE of the private sector. उसमें फर्म्स भी है, हाउस होल्ड भी है, इसके कोई सब पार्ट्स नहीं होते, ये एज इट इज गिवन होगा। Second, government final consumption EXPENDITURE, government final consumption EXPENDITURE, GFCE, government का फाइनल कंजम्पशन EXPENDITURE। हाउस होल्ड का आ गया, फर्म का आ गया, गवर्नमेंट का आ गया, ये हो गया कंजम्पशन EXPENDITURE। नेक्स्ट कंपोनेंट ध्यान से देखेंगे, next component gross, third component gross domestic capital formation, gross domestic capital formation, most important part इस मेथड का। इसको मैं अभी डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा कि इसके कंपोनेंट्स क्या हैं। बस अभी ये मान लें कि पहला item private final consumption EXPENDITURE, इसके कोई कंपोनेंट्स नहीं होते। Second government final consumption EXPENDITURE, इसके भी कोई कंपोनेंट्स सब पार्ट्स नहीं होते, दोनों एज इट इज गिवन होंगे। थर्ड आया ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन, क्या होता है, इसके अंदर क्या आता है, मैं एक सेपरेट शीट पे अभी एक्सप्लेन करूंगा। Fourth part, last part, net exports. Net exports, net exports का फॉर्मूला क्या होता है? Exports minus imports. Private final consumption EXPENDITURE, household और फर्म का कंजम्पशन EXPENDITURE आ गया। Government final consumption EXPENDITURE, government का EXPENDITURE आ गया। Gross domestic capital formation, capital formation का मतलब होता है इन्वेस्टमेंट, ये होता है इन्वेस्टमेंट EXPENDITURE। अभी मैं पूरा एक्सप्लेन करने वाला हूं, बट फिर भी आपके लिए ये आ गया इन्वेस्टमेंट EXPENDITURE। तो आपने हाउस होल्ड कवर कर लिया, फर्म कर लिया, गवर्नमेंट, उनका कंजम्पशन EXPENDITURE भी कवर कर लिया, इन्वेस्टमेंट EXPENDITURE भी कवर कर लिया। नेट एक्सपोर्ट से आपने एक्सटर्नल सेक्टर कवर कर लिया। ध्यान से देखना, जब आप नेट एक्सपोर्ट्स ऐड कर रहे हो तो आप क्या कर रहे हो? एक्सपोर्ट्स ऐड कर रहे हो, इंपोर्ट्स माइनस कर रहे हो। एक्सपोर्ट्स ऐड क्यों करते हो? प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन EXPENDITURE में हाउस होल्ड और फर्म ने, इंडियन रेजिडेंट्स ने जो जो कंजम्पशन करी, खर्चा किया, वो सब आ गया। गवर्नमेंट ने जो जो खर्चा किया वो सब आ गया। कुछ सामान अगर india के बाहर ही एक्सपोर्ट हो गया, कुछ सामान अगर india के बाहर ही एक्सपोर्ट हो गया, तो क्या वो india में कंज्यूम हुआ होगा? रमा,
No sir.
तो वो किसी के भी कंजम्पशन या इन्वेस्टमेंट EXPENDITURE में नहीं आ रहा होगा, वो तो बाहर एक्सपोर्ट हो गया। But by definition the, uh, what is national income? It is the value of final goods and services produced in India या consumed in India?
Produce.
Produced in India. तो अगर आपने कुछ सामान india में प्रोड्यूस करा और वो बाहर चला गया तो प्रोडक्शन का तो पार्ट है, यस और नो?
Yes sir.
तो वो किसी कंजम्पशन में कवर नहीं हुआ था, इसलिए आपको एक्सपोर्ट्स अलग से ऐड करने पड़ते हैं। एक्सपोर्ट्स क्यों ऐड हुए समझ आ गया?
Yes sir.
अब ध्यान से देखना, इंपोर्ट्स माइनस क्यों हो रहे हैं? Private final consumption EXPENDITURE, household और फर्म ने जो जो खर्चे करे, गवर्नमेंट ने जो जो खर्चे करे, ऐसा भी तो हो सकता है कि कुछ आपने खरीदा जो india में प्रोड्यूस ही नहीं हुआ था। मैंने लैपटॉप खरीदा, यूएस से मंगवाया, इंपोर्ट करा मैंने, मेरा कंजम्पशन EXPENDITURE हुआ कि नहीं हुआ?
Yes sir.
मेरा कंजम्पशन EXPENDITURE तो हुआ, मेरे कंजम्पशन EXPENDITURE में मेरे सारे खर्चे आ रहे हैं। तो ऐसा कुछ खर्चा भी हो सकता है कि मैंने उन गुड्स पे किया जो india के बाहर प्रोड्यूस हुए थे। National income is the value of goods and services produced in India within the domestic territory और produced by the residents of a country. तो क्या जो सामान मैंने बाहर से इंपोर्ट करा वो india में प्रोड्यूस हुआ था?
No sir.
नो। तो मुझे इंपोर्ट्स माइनस करने चाहिए। तो private final, government final, gross domestic capital formation plus net exports, ये चारों चीजें ऐड होंगी तो आता है GDP at MP. EXPENDITURE METHOD का फॉर्मूला इनकम मेथड के फॉर्मूले से छोटा है, इसके सब पार्ट्स छोटे हैं। Private final as it is given होगा, government final as it is given होगा, नेट एक्सपोर्ट्स ज्यादा से ज्यादा एक्सपोर्ट्स और इंपोर्ट्स अलग अलग दे रखे होंगे तो एक्सपोर्ट्स माइनस इंपोर्ट्स कर देंगे, या हो सकता है नेट एक्सपोर्ट्स भी डायरेक्टली गिवन हो। जो थोड़ा बहुत दिमाग लगना है, जो थोड़ा बहुत दिमाग लगना है वो लगना है ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन में। ध्यान से देखेंगे, most important part of EXPENDITURE METHOD, gross domestic capital formation. जब हम डेफिनेशंस कर रहे थे तो हमने सीखा था capital formation is also known as investment. तो ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन का ऑल्टरनेट नेम है ग्रॉस इन्वेस्टमेंट। इसका ऑल्टरनेट नेम क्या है? Gross investment. ग्रॉस वैल्यू मतलब बिफोर डेप्रिसिएशन या after depreciation? Rama
Sir before.
Good. अगर कोई ग्रॉस वैल्यू है तो इसमें अभी डेप्रिसिएशन एडजस्ट नहीं हुई है, ठीक है। ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन, इसके दो, दो पार्ट्स होते हैं, ध्यान से देखेंगे।
दो आपकी जो इन्वेस्टमेंट EXPENDITURE है दो तरीके का हो सकता है। एक होता है gross fixed capital formation, gross fixed capital formation and change in inventory. Gross fixed capital formation and change in inventory. Change in inventory is also known as inventory investment. It is also known as inventory investment. इसका फॉर्मूला क्या होता है? इसका फॉर्मूला होता है क्लोजिंग स्टॉक और closing inventory minus opening stock और ओपनिंग इन्वेंट्री। तो जब आप closing stock minus opening stock करते हो तो आप ये कैलकुलेट कर रहे हो कि इस साल इन्वेंट्री में आपने कितनी इन्वेस्टमेंट करी। जब साल शुरू हुआ तो इन्वेंट्री आपकी टेन थाउजेंड थी, जब साल एंड हुआ तो इन्वेंट्री थी फोर्टी थाउजेंड। तो closing inventory forty, opening inventory ten, forty thousand minus ten thousand, thirty thousand आपका इंक्रीज इन इन्वेंट्री है। Change in inventory is also known as, it is also known as A K A increase in inventory. Increase in inventory मतलब आपका स्टॉक इतने से बढ़ गया, तो इसका मतलब आपने कुछ इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट करी। तो इन्वेस्टमेंट EXPENDITURE दो तरीके के, एक gross fixed capital formation, fixed मतलब non current assets, long term benefit जो मिलेगा उनपे, और एक हो गई inventory investment. Change in inventory और इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट, इसमें कोई डाउट चेंज इन इन्वेंट्री में?
No sir.
No sir.
Okay, अब ध्यान से देखना, gross fixed capital formation, this is also known as gross fixed investment. Gross fixed investment, gross fixed capital formation, change in inventory, inventory investment, closing minus opening. Gross fixed investment, अब फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट तीनों सेक्टर्स की हो सकती है। अगर इंडिविजुअल्स कर रहे हैं तो investment in residential property, investment in residential property by households. Individuals ने अगर घर खरीदा तो वो फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट का होता है, वो कंजम्पशन EXPENDITURE नहीं है। फर्म्स के लिए क्या होता है? Business fixed investment, business fixed investment. Firms ने कोई इन्वेस्टमेंट EXPENDITURE किया, फर्म के लिए कैपिटल गुड्स लिए, machines, building, land, computers, business ने जो इन्वेस्टमेंट करी। और government fixed investment. इसके सिर्फ तीन ही कंपोनेंट्स हैं। इन्वेस्टमेंट EXPENDITURE दो तरीके के होते हैं, एक इन्वेस्टमेंट इन फिक्स्ड एसेट्स, एक investment in inventory. Inventory investment change in stock होता है, closing stock minus opening stock. कभी-कभी हो सकता है इंक्रीज इन इन्वेंट्री आपको गिवन हो तो वो क्लोजिंग माइनस ओपनिंग ही है। बात आई ग्रॉस फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन की। 99% चांसेस है कि आपको एज इट इज गिवन होगा ग्रॉस फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन, तो इसमें इसके सब पार्ट्स ऑलरेडी इंक्लूडेड है, लेकिन 1% चांस है कि आपको आइटम्स गिवन होंगे, आपको खुद ऐड करने पड़ेंगे। तो आपको पता होना चाहिए कि जो फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट है उसमें क्या-क्या आता है। जो हाउस होल्ड कर रहे हैं वो होता है इन्वेस्टमेंट इन रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी, जो business कर रहे हैं वो business फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट, जो गवर्नमेंट कर रही है वो गवर्नमेंट फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट। तो gross fixed investment which is gross fixed capital formation plus change in inventory will give you gross domestic capital formation. यहाँ पे डोमेस्टिक की कोई रेलेवेंस नहीं है, यहाँ पे डोमेस्टिक की यहाँ पे कोई रेलेवेंस नहीं है। मतलब अगर लिखा होता ग्रॉस कैपिटल फॉर्मेशन, अगर लिखा होता ग्रॉस कैपिटल फॉर्मेशन तो वो और ये एक ही बात है। तो ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन और ग्रॉस कैपिटल फॉर्मेशन एक ही बात है। फॉर्मूला क्या है, ध्यान से सुनेंगे एक बारी दोबारा जल्दी से। EXPENDITURE METHOD में जीडीपी एट एमपी निकालना है तो private final consumption EXPENDITURE, government final consumption EXPENDITURE और gross domestic capital formation plus net exports. Gross domestic capital formation किस्मत अच्छी हो तो डायरेक्टली गिवन होगा, वरना हमें पता होना चाहिए कि उसके सब पार्ट्स क्या हैं। Gross domestic capital formation also known as gross investment, दो तरीके के इन्वेस्टमेंट है, एक ग्रॉस फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट जिसको बोलते हैं ग्रॉस फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन, और एक इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट जो होता है change in inventory. Change in inventory closing minus opening inventory. Gross fixed capital formation कभी-कभी डायरेक्टली गिवन नहीं होता, उसके सब पार्ट्स गिवन होते हैं। क्या है? Investment in property by individuals, business fixed investment और गवर्नमेंट फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट। ये सारे कंपोनेंट्स हम ऐड करेंगे तो क्या आएगा? जीडीपी एट एमपी। क्या आएगा? जीडीपी एट एमपी। हमें ऑलरेडी पता है, लेकिन एक बार और सही कि अगर आप जीडीपी एट एमपी पे पहुँच गए, अगर आप जीडीपी एट एमपी पे पहुँच गए और क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट है calculate National Income, एनएनपी एट एफसी निकालना है, आप कहाँ पहुँच गए? जीडीपी एट एमपी पे। तो ध्यान से देखना क्या करेंगे, ग्रॉस पे हो, ग्रॉस पे हो, नेट पे जाना चाहते हो माइनस डेप्रिसिएशन, डोमेस्टिक पे हो, नेशनल पे जाना चाहते हो तो प्लस एनएफआईए।
मार्केट प्राइस पे हो, फैक्टर कॉस्ट पे जाना चाहते हो तो क्या करेंगे, माइनस नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस। तो ये तो कन्वर्जन वाले फॉर्मूले हैं, यहाँ पे यूज हो रहे हैं। मेन पॉइंट जो हम सीखे कि EXPENDITURE METHOD का फॉर्मूला क्या है, जीडीपी एट एमपी निकलेगा तो उसके कंपोनेंट्स क्या हैं। ध्यान से देखेंगे, बहुत ज्यादा स्कोरिंग है National Income के न्यूमेरिकल्स, बट अगर फॉर्मूला याद हो तो फॉर्मूला याद समझने के बाद करना है, ताकि अगर कभी बाई चांस भूल जाओ तो आप क्रिएट कर सको कि उसमें क्या-क्या आता था। ध्यान से देखेंगे EXPENDITURE METHOD का फॉर्मूला।